दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको एक सिंपल सा टॉपिक बताऊंगा जो काफ़ी इंटरव्यू में भी पूछा जाता है। तो what is the motor. तो हम इसमें सिंपल सी भाषा में जानेंगे कि हम मोटर को कैसे डिफाइन करेंगे अगर हमसे कभी इंटरव्यू में पूछा जाए। तो सिंपल सा क्वेश्चन पूछेगा मोटर क्या है, तो हमें एक सिंपल सा जवाब देना है। मोटर एक इलेक्ट्रिकल मशीन है जो कि हमारी इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में चेंज करता है, तो उसे हम मोटर कहते हैं। तो जो मोटर का साइन होता है वो कुछ इस प्रकार का बना होता है। ये देखिए, ये हमारी मोटर का साइन होता है। तो दोस्तों आप सिंपली कहेंगे कि मोटर एक मोटर एक इलेक्ट्रिकल मशीन है, मोटर एक इलेक्ट्रिकल मशीन है मशीन है जो कि इलेक्ट्रिकल पावर को इलेक्ट्रिकल पावर को मैकेनिकल पावर में मैकेनिकल पावर में चेंज करती है। तो आप सिंपल सा ये चीज़ बोलेंगे। तो दोस्तों आपने देखा होगा कि जब हम आपने किसी मोटर को देखा होगा कि उसमें क्या होता है कि एक साइड से हमें उसमें इनपुट देना पड़ता है। तो हम जो इनपुट देते हैं वो इलेक्ट्रिसिटी के द्वारा देते हैं, जो हमारी लाइट होती है लाइट के द्वारा हम उसमें इनपुट देते हैं, और जो हमें आउटपुट मिलता है वो एक शाफ्ट घूमते हुए हमें मिलता है आउटपुट। तो हमारे यहाँ मैकेनिकल पावर मिलती है और हम इसमें जो इनपुट देते हैं वो इलेक्ट्रिकल पावर देते हैं। तो इस प्रकार से हमारा मोटर ये काम करता है। तो कई प्रकार की मोटरें होती हैं। तो दोस्तों मैं नेक्स्ट वीडियो में उन सभी मोटरों के बारे में आपको बताऊंगा। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इस चैनल पे मैं आपको इसी प्रकार की नॉलेज से भरी वीडियो देता रहता हूँ। सो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना न भूलें।